Hello students, welcome to my channel Edu Villa Point. और आज हम करेंगे KG क्लास की इंग्लिश की वर्कशीट जो है 114 नंबर की। और आज के वर्कशीट में हमें सी लेटर को सीखना है। तो hello kids, hope you are doing good. मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छा कर रहे हैं। तो इसका फर्स्ट टॉपिक है come let's sing a song. चलिए एक हम गाना गाते हैं। गाना है Canny the quick caterpillar crawls and creeps over the colourful plants and leaves. When Canny the quick caterpillar wants to fly, it goes into its cool cocoon to become a butterfly. अब हमने ये गाना गा लिया। तो यहाँ पर सेकंड टॉपिक है और सेकंड टॉपिक ये है कि let's call the names of the following pictures and find out their first sound. कह रहा है कि आप दिए हुए पिक्चर्स का नाम जानिए और इसका जो फर्स्ट साउंड है उसके बारे में भी जानिए, उसको ढूंढिए। तो यह क्या है? यह है कॉर्न। तो इसका फर्स्ट साउंड क्या हो गया? सी। यह है कोट, तो इसका फर्स्ट साउंड क्या होगा? सी। हेयर is cap, तो इसका फर्स्ट साउंड होगा सी। और यहाँ है कैमल, तो इसका भी फर्स्ट साउंड होगा सी। फिर है कैलेंडर, तो कैलेंडर का फर्स्ट साउंड क्या होगा? सी होगा। और देन कैंडल, तो कैंडल का फर्स्ट साउंड भी होगा सी। उसके बाद है क्राउन, तो क्राउन का फर्स्ट फर्स्ट साउंड क्या होगा? सी। फिर लास्ट में है कैसल, तो कैसल का फर्स्ट साउंड भी होगा सी। तो इस तरह से हमने सारे पिक्चर्स के फर्स्ट साउंड के बारे में जान लिया। अब टॉपिक थ्री है, करा उससे पहले करा absolutely right the first sound is C. वास्तव में सही में इसका फर्स्ट साउंड सी होगा। और नेक्स्ट है topic three, let's see the formation of the letter C. आप यहाँ देखिए लेटर सी कैसे बनता है, तो ये ईओ बनता है, हो गया। उसके बाद है टॉपिक फोर, और टॉपिक फोर है come let's find out the letter C, now colour the letter C using orange colour. तो आप ऑरेंज कलर से आपको लेटर सी को कलर करना है। तो यहाँ क्या है, ये है सी, फिर ये सी है, आपको कलर कलर करना है, आप कलर कर लेंगे। तो इस तरह से आप सी लेटर को, जितने भी इसमें सी लेटर हैं सारे लेटर्स को खोज कर ढूंढ कर कलर करने हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक सारे सी हैं, फिर यहाँ से यहाँ तक सारे सी हैं। तो इन सारे लेटर्स को ढूंढ कर आपको कलर करने हैं। और किस लेटर से करना, किस कलर से करना है, तो ऑरेंज कलर से करना है।
ओके बच्चों, अब यहाँ पर लास्ट में टॉपिक फाइव है और टॉपिक फाइव में है कि now come and trace the letter C using crayons. आप अपने क्रेयॉन्स के सहायता से सी लेटर को ट्रेस करेंगे और इसको कलरफुल बनाएंगे। ओके, और फिर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिक्स पॉइंट में let's colour the Phulwari worksheet number fifty four. आप वर्कशीट नंबर फिफ्टी फोर के फुलवारी से इस तरह का आप वर्कशीट निकालेंगे और इसको कलर करेंगे। और उसके बाद माता-पिता बच्चों के चित्र बनाने में सहायता करेंगे। और फिर अभिभावकों के लिए सुझाव है कि सी फॉर कटलेट भी होता है और बच्चों को बताइए कि घर में बना हुआ पौष्टिक और साफ़ सुथरा खाना ही सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए आप बच्चों को घर में मिक्स सब्जियों का कटलेट भी बनाकर खिला सकते हैं। तो बच्चों, ये थी आपकी आज की वर्कशीट जिसमें हम लोगों ने साउंड सी और लेटर सी को जाना। और इसी तरह आपकी आज की वर्कशीट समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। Thank you.